नमस्कार, Shashi Kanta ki rasoi में देखिए आज क्या बना है, आज मैं क्या लेके आई हूँ। ये देखिए बहुत ही पौष्टिक गेहूँ से बना हुआ dalia. और ये बहुत ही अच्छा आहार होता है और ये वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छा है और बच्चों के लिए भी बहुत ही अच्छा है। इसको आप नमकीन भी वेजिटेबल, सब्जियाँ भी डाल के बना सकते हैं और इसको मीठा भी बना सकते हैं। तो आज मैं इसको, मीठे की रेसिपी मेरे चैनल पर पड़ी हुई है, आज मैं आपको नमकीन बनाकर दिखा रही हूँ। तो ये मैंने आधा कप देखिए ये gehun ka dalia लिया है, ये मार्केट में ऐसे बना हुआ पैकेट मिल जाता है। तो ये देखिए मैंने ये ले लिया। ये बहुत ही अधिक जो है वो इसमें बिल्कुल लो फैट होता है। और ये हमने सब्जियां ली हैं, आलू लिया हुआ है, टमाटर लिया है, capsicum लिया है और मटर लिया हुआ है, प्याज लिया है और carrot लिया हुआ है। बाकी और सब्जियां आप जो चाहें डालना चाहें ले सकते हैं। इधर मैंने एक कढ़ाई लिया है, उसमें दो चम्मच deshi ghee डाल दिया, क्योंकि पहले इसको थोड़ा सा रोस्ट करेंगे। तो रोस्ट करने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तभी अच्छा बनता है। बिना भुने तो बनाइए नहीं तो बिल्कुल टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। तो dalia आप छोटे बच्चों के लिए भी मीठा dalia बनाया जाता है, तो बच्चों के लिए भी बहुत ही अच्छा ये होता है। जो बच्चे ग्रोइंग अप किड्स होते हैं उनके लिए भी बहुत ही अच्छा ये dalia एक बहुत अच्छा आहार होता है। तो dalia जो है वो बहुत जल्दी डाइजेस्ट भी होता है और इसमें कोलेस्ट्रॉल बहुत कम होता है। इसमें हाई, इसमें आयरन, प्रोटीन ये सब इसमें बहुत ज़्यादा होता है इसमें। अब मैं इसमें कुकर लिया, उसमें मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया। वो मेरा भुन गया था तो मैंने हटा दिया। अब मैंने कुकर ले लिया और इसमें थोड़ा सा कुकिंग ऑयल में आप deshi ghee भी डाल सकते हैं और आप कोई और भी ऑयल डाल सकते हैं जो आप चाहें। और इसमें थोड़ा सा मैंने आधा चम्मच के करीब जीरा डाल दिया इसमें। और जीरा डाल के जीरा थोड़ा क्रैकल हो गया हमारा, तो मैं इसमें जो चॉप्ड मैंने onion रखा हुआ था प्याज, वो मैं इसमें डाल दूँगी प्याज, क्योंकि जो काट के रखा था वो प्याज, जो आप ना खाना चाहें उसको स्किप भी कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं इसमें प्याज डाल दिया। तो प्याज डालने के बाद इसके ऊपर मैंने ये ginger जो है ग्रेट करके रखी हुई थी, आधा चम्मच, वो डाल दिया इसमें। अब थोड़ा इसको सौटे कर लेते हैं, ये देखिए। और अब मैंने इसमें क्या करा है, जो मैंने अपना आलू कटा था ना वो भी डाल दिया इसमें, ये देखिए। और इधर मैंने जो गाजर काटा था carrot, वो भी डाल दिया। और ये देखिए इसमें ये टमाटर मैं लास्ट में डालूँगी और शिमला मिर्च भी इसमें डाल दूँगी। जो आपको अच्छी सब्ज़ी ना लगे वो आप हटा सकते हैं। और ये देखिए इसमें मैं ये मटर लिया था मैंने, तो मटर भी डाल दिया इसमें मैंने। और अब इसको थोड़ा सा भून लेते हैं, जिससे भूनने से ये सब्जियां भी हमारी थोड़ी सी अच्छी सी भुन जाएंगी और टेस्ट अच्छा आएगा dalia का। ये फुल आप इसमें लंच में खाइए, डिनर में खाइए या ब्रेकफास्ट में खाइए, ये बहुत ही अच्छा होता है। और इधर देखिए अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी। तो देखिए मैं क्या-क्या डालती हूँ। तो सबसे पहले तो मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालूँगी। तो आप जितना नमक खाते हैं उस हिसाब से डालिए, कम ज़्यादा। तो टेस्ट के अकॉर्डिंग हमने salt डाल दिया इसमें। और अब इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दिया और आधा चम्मच जो है इसमें जो है वो धनिया पाउडर डाल दिया। और आधा चम्मच के करीब मैंने इसमें Red chilli powder डाल दिया। और आप ना डालना चाहें तो बिल्कुल ही मत डालिए रेड चिली, तो मैंने थोड़ा सा डाल दिया और थोड़ी सी हींग डाल दिया, उसी के साथ भुन जाएगी। तो ये देखिए अब सब्जियों को थोड़ा सा भून लेते हैं इसी में अच्छे से, क्योंकि dalia तो भुना ही हुआ है और ये भी भुनेगी तो बहुत ही अच्छी लगेगा। और इसमें टमा आप टमाटर डालेंगे लास्ट में इसमें। अब ये जो मैंने dalia रखा था भून के, ये अब इसमें dalia इसमें अपना ऐड कर देंगे, पूरा dalia ऐड कर देंगे इसमें। और बहुत ही अच्छा ये बना था और बहुत ही अच्छा ये आप इसमें कॉलीफ्लावर भी डाल सकते हैं या आप बीन्स भी डाल सकते हैं और जो सब्जियां चाहें डालना चाहें और ज़्यादा हेल्दी बना सकते हैं इसको। तो ये gehun ka dalia बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, आप इसको अपने ब्रेकफास्ट में शामिल करिए, लंच में भी कर सकते हैं। अब हमने आधा कप dalia लिया था तो उसमें मैं तीन कप पानी डालूंगी नाप के। आप जिस कटोरी से dalia नापें उसी का तीन गुना पानी डाल दीजिए उसमें। तो ये देखिए आधा कप dalia था तो मैंने तीन कप पानी डाला है, तो आधा कप कटोरी है तो तीन कटोरी पानी डालिए। और अब मैं इसको क्या कर दूँगी कि इसको ये देखिए मिक्स करके इसको देखिए इस तरह इतना पानी हो गया। अब मैं इसको बंद कर देती हूँ और तीन चार विशिल करीब हमारी आ जाएंगी मीडियम फ्लेम पे। फिर मैं इसको बंद कर देती हूँ। तो मैंने इसमें चार विशिल हमारी आ गई और कुकर ठंडा हो गया। तो अब देखिए मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया परफेक्ट बना है, एकदम बहुत अच्छे dalia बना हुआ है वेजिटेबल डाल के। और इस तरह मीठा dalia भी बनता है। मीठा dalia भी केवल भून के उसमें दूध डाला जाता है। तो उसकी रेसिपी मेरे चैनल पर पड़ी हुई है, आप चाहें तो उसको देख सकते हैं, क्योंकि बहुत लोगों को मीठा भी पसंद होता है। और देखिए मेरा बन के बिल्कुल कितना बढ़िया लग रहा है, देखने में जितना अच्छा है खाने में भी उतना ही अच्छा है ये बना हुआ था। और ये देखिए कितना बढ़िया है, vegetables भी दिखाई दे रही हैं और dalia भी अच्छे से हो गया। मैंने इसको सर्व कर दिया है। और ये तो ऐसे ही अच्छा लगता है, इसके साथ आप कुछ भी मत खाइए, ज़्यादा खाना हो तो आप चटनी खा सकते हैं इसको। पसंद आए तो लाइक करेंगे, शेयर करेंगे और subscribe भी करेंगे अब तक चैनल ना किया हो। और बेल आइकन ज़रूर क्लिक करिएगा जिससे कोई भी मेरा न्यू वीडियो आप तक पहुंच जाए। और ये देखिए बहुत ही अच्छा बना था ये। और एक बार ज़रूर आप इसको हमारे स्टाइल से बनाकर देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगा और घर में भी सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए कितना जैसे अच्छा लग रहा है वैसे खाने में भी बहुत ही टेस्टी ये बना था और हेल्दी भी बहुत जी होता है और बहुत आप डाइजेशन भी बहुत अच्छा सा रखता है ये। तो रोटी की जगह आप इसको खा लीजिए लंच में, तो वेट लॉस भी इससे अच्छा हो जाता है। और अगली वीडियो का वेट करिएगा। Thanks for watching.